Class seven math question paper. देखिए पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएं। त्रिविमीय आकृति गोला में किनारे होते हैं। त्रिविमीय आकृति गोला में किनारे होते हैं आपके बारह। तो आंसर हो जाएगा क नंबर। एक घंटे का दो बटा तीन भाग मिनट में कितना होगा? मिनट में कितना होगा तो हम गुणा कर देंगे यहाँ पर साठ से, तो तीन से भाग लगाएंगे तो हो जाएगा बीस, तो बीस दूना चालीस, तो चालीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बीस बटा पच्चीस का सरलतम रूप क्या होगा? कटा दीजिए इसको पाँच से, तो पाँच चौका बीस और पाँच चार पच्चीस, तो चार बटा पाँच, तो चार बटा पाँच गो नंबर आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, दो कोण आपस में रैखिक युग्म बनाते हैं तो दोनों कोणों का क्या होंगे? दोनों कोणों का जो है क्या होंगे? तो आपको हम बता दें समकोण हो जाएगा। इस तरह से आपको बना रहा है तो समकोण हो जाता है, ठीक है। स्तंभ अ से स्तंभ ब में जो है आपको मिलान करना है। घनाभ के फलक, घनाभ के फलक क्या होते हैं? तो घनाभ के फलक छः होते हैं। और बेलन के किनारे कितने होते हैं? तो बेलन के किनारे जो है आपका दो होता है। उसके बाद है घन के किनारे, तो घन के किनारे जो है आपका बारह होता है। उसके बाद है शंकु के किनारे, तो शंकु के किनारे एक होता है, तो इसको हम ख में मिला देंगे। उसके बाद क्वेश्चन देखिए तीन नंबर, तीन नंबर क्वेश्चन है आपका। देखिए ये जो है बटा पर के आपका जोड़ है और यहाँ माइनस माइनस ये भी प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा नीचे आपका नौ और सात दो नौ और पाँच, ठीक है, चौदह, तो चौदह बटा नौ आंसर हो जाएगा इसका, चौदह बटा नौ। अगला क्वेश्चन देखिए, सौ डिग्री है समपूरक कोण, तो एक सौ अस्सी में से सौ घटा देंगे तो अस्सी आ जाएगा, तो अस्सी आंसर हो गया। क्रयमूल विक्रयमूल हो तो हमेशा लाभ होगा या हानि, तो यहाँ पर आपका हानि आंसर हो जाएगा। आंकड़े इतना का माध्य बताना है, तो सबको जोड़कर तीन पाँच से हम भाग दे देंगे तो हमारा ये माध्य निकल जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीन सौ आंसर। ऐसा एक पूर्णांक युग्म लिखिए जिसका योग जो है जीरो हो जाए, ऐसा पूर्णांक योग, तो एक माइनस एक लिख देंगे, एक प्लस एक, तो जीरो हो जाएगा जोड़ेंगे तो। उसके बाद है सिक्सटी नाइन में चार और छः के गुणनफल एक से कम भाग देना हो तो गणितीय के रूप में लिखना है, तो हो जाएगा छः नौ और भाग देना है और गुणा के रूप में लिखना है चार छः और माइनस एक, तो माइनस एक इस रूप में आपको लिख देना है। प्रेक्षणों के समूह में वह प्रे प्रेक्षण जो सबसे अधिक भार है क्या कहलाता है? तो बहुलक कहलाता है, तो बहुलक हो जाएगा। त्रिभुज में किसी भुजा के मध्य बिंदु को सम्मुख शीर्ष से मिलाने पर वह रेखा जो है माध्यिका कहलाती है, तो माध्यिका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, एक समकोण त्रिभुज का न्यून कोण बयालीस डिग्री है तो दूसरा न्यून कोण बताना है, तो दूसरा न्यून कोण हम क्या करेंगे, नब्बे में से बयालीस घटा देंगे तो अड़तालीस डिग्री आंसर हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन देखिए छः नंबर, एक्स माइनस उन्नीस पाँच है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स माइनस उन्नीस बराबर आठ पाँच चालीस, चालीस हो गया आपका इधर ये, ठीक है। तो एक्स बराबर माइनस में इधर जाके प्लस हो जाएगा तो उनसठ आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, क्वेश्चन नंबर सात है आपका पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो मीटर लंबे रिबन के चार बराबर हिस्सों में बांटा गया है, तो चार बराबर हिस्सों में बांटा गया तो पंद्रह पूर्णांक एक बटा दो भागा चार, ठीक है, भाग दे दीजिएगा तो आपका ये आंसर आ जाएगा। तो एक बटा भागा चार है तो एक बटा चार हो जाएगा, गुणा का चिन्ह हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह दूना तीस, इकतीस बटा दो और गुणे एक बटा चार, तो इकतीस बटा आठ आ जाएगा, आठ से भाग दे दीजिए आंसर हो जाएगा। आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए, दो दो कोण एक दूसरे के पूरक हैं, मापों का अंतर तीस डिग्री है, ठीक है, तो दोनों कोणों का माप बताएं। विक्रम ने आठ कुर्सी एवं दो मेज खरीदने में कुल इतना रुपये खर्च किए। ये हो गया क्वेश्चन आपका। और सलमा की उम्र पिता की उम्र से इतना है, इसका आंसर देखिए आपको हम बता दे रहे हैं। आठवां नंबर, माना कि पहला कोण एक्स दूसरा कोण नब्बे माइनस एक्स, तो तीस के अंतर है दोनों का, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो एक्स है एक्स दो एक्स हो जाएगा, और नब्बे इधर आके प्लस, तो एक्स के मान आ गया साठ डिग्री, ठीक है, तो एक साठ हो जाएगा, इकतीस डिग्री हो जाएगा। नौ नंबर क्वेश्चन था उसका देखिए, एक कुर्सी की कीमत एक सौ रुपया है, तो आठ एक्स गुणे दो गुणे चार सौ पैंतालीस, इस तरह से एक्स का मान दो सौ पचास रुपया आ गया। अगला क्वेश्चन देखिए, माना कि पिता की उम्र एक्स है, सलमा की उम्र बीस बरस है, तो सलमा की उम्र एक्स बटा तीन माइनस तीन, तो बीस बराबर एक्स माइनस तीन, तो एक्स वाला को हम ये माइनस पाँच है तो इधर आएगा तो प्लस पाँच हो गया, तो हो गया आपका ये पच्चीस। आप आई एक्स एक्स बटा तीन है, तीन जो है जाकर गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा एक्स का मान पचहत्तर, यानी पचहत्तर वर्ष हो जाएगा आपका ये।